Hello friends, welcome to tasty food with sangeeta. आज मैं आपके साथ बहुत ही टेस्टी नाश्ता recipe शेयर करने जा रही हूँ। ये नाश्ता हम सूजी और बेसन से बना के तैयार करेंगे। सूजी बेसन के ये क्रिस्पी बॉल खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं और इन्हें बनाना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये recipe. तो सबसे पहले ये बॉल्स बनाने के लिए हमें चाहिए एक बड़ा बर्तन। मैंने ये एक बड़ा बोल लिया है और इसमें मैं डाल रही हूँ वन थर्ड कप सूजी। सूजी मैंने यहाँ पर बारीक ली है। अगर आपके पास बारीक सूजी ना हो तो आप सूजी को मिक्सी के जार में डालकर पीसकर बारीक करें और तब इस नाश्ता के लिए आप उसे यूज़ करें। अब मैं इसमें डालूँगी वन थर्ड कप बेसन। जितनी मैंने सूजी ली थी उतना ही मैंने बेसन लिया है। तो आप कोई भी एक कप कटोरी गिलास सेट करें और उसी से आपको सारा मेज़रमेंट लेना है। सूजी और बेसन बराबर मात्रा में डालने हैं। अब मैंने इसमें डाला है नमक। नमक आधा चम्मच ऐड किया है और साथ ही अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर। हल्दी पाउडर बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, बस कलर के लिए इतना ही काफ़ी होगा। और अब हमें ये ड्राई इंग्रेडिएंट्स अच्छी तरीके से मिक्स कर लेने हैं। तो सभी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए। ये देखिए सूजी, बेसन और नमक, हल्दी वगैरह मिक्स हो चुके हैं। अभी हमें इसमें बहुत ज़्यादा मसाले ऐड नहीं करने हैं। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो पहले हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और इसे घोल कर तैयार करेंगे ताकि से इसमें जो बेसन है ना उसकी वजह से इसमें गुठलियाँ ना हो। तो थोड़े पानी के साथ ही इसे घोल लीजिए, क्योंकि एक साथ ज़्यादा पानी डाल दिया तो इसमें गुठलियाँ हो जाएंगी। इस तरह पहले आप इसे थोड़े पानी के साथ घोल कर लम्स फ्री बैटर तैयार करें, फिर इसमें और पानी ऐड करें। यहाँ पर देखिए अब ये लम्स फ्री है तो मैं और पानी इसमें डाल दूँगी। आपको इसमें जितनी बेसन और सूजी आपने लिया है उसका दुगना पानी डालना है। तो हमने वन थर्ड कप बेसन लिया, वन थर्ड कप सूजी, तो इस वजह से हमने इसमें डेढ़ कप पानी ऐड किया है। तो ये देखिए अब ये पतला घोल तैयार हो गया है। मेज़रमेंट आपको वही रखना है कि जिस बर्तन से भी आपने सूजी और बेसन लिया उसका दुगना आपको पानी डालना है। अब मैंने गैस पर रखी है एक कढ़ाई और कढ़ाई में डाल दिया है दो चम्मच ऑयल। ऑयल को गर्म होने देते हैं। गैस का फ्लेम मैंने मीडियम रखा है। जब ऑयल गर्म हो जाए तो इसमें डाल दीजिए आधा चम्मच जीरा और जीरा को अब आप तड़कने दीजिए। अब इसमें जा रहा है एक चौथाई चम्मच हींग। हींग डालने से इसका टेस्ट भी बहुत बढ़ जाएगा, साथ ही हींग डाइजेशन के लिए भी बहुत ही बढ़िया होता है। अब इसमें जा रही है आधा चम्मच चिली फ्लेक्स। अब चिली फ्लेक्स को हम ऑयल में थोड़ा सा भूनेंगे, इन्हें बहुत ज़्यादा नहीं भूनेंगे वरना ये जल जाएंगी। और अब थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें हम सूजी और बेसन का घोल डाल देते हैं। तो ये सारा घोल हमने डाल दिया है। अगर आपके पास चिली फ्लेक्स नहीं है तो आप इसमें लाल मिर्च पाउडर भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
अब इस घोल को मीडियम फ्लेम पर हमें पकाना है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि इसे लगातार चलाते रहना है। अगर आप इसे छोड़ देंगे तो ये तली में चिपकने लगेगा, इसलिए लगातार चलाते हुए आप इसे पकाइए। ये बहुत ही जल्दी गाढ़ा होने लग जाता है, बहुत ज़्यादा समय से गाढ़ा होने में नहीं लगता है। ये देखिए, ये गाढ़ा होने लगा है। बस ज़्यादा से ज़्यादा आपको इसे पूरी तरीके से पकाने में तीन या चार मिनट लगेंगे, इससे ज़्यादा समय नहीं लगेगा। ये देखिए, जो बेसन और सूजी का घोल था ना, गाढ़ा हो गया है। ये पूरी तरीके से एक डो फॉर्म में आ जाएगा, तब तक हमें इसे पकाना है। ये देखिए, थोड़ा सा और पका रही हूँ मैं इसे अभी। ये देखिए, पहले से काफ़ी गाढ़ा हो गया, बढ़िया डो टाइप ये बनके तैयार हो चुका है। तो बस अब हमें गैस का फ्लेम ऑफ कर देना है। अगर इस स्टेज पर ये आपकी कढ़ाई में चिपकता है ना, तो आप इसमें एक चम्मच ऑयल डाल सकते हैं। अब यहाँ पर इसमें डाल दिया है मैंने एक चौथाई चम्मच गरम मसाला। अब इसे थोड़ा खट्टा फ्लेवर देने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ एक चम्मच नींबू का रस। अगर आप नींबू का रस नहीं डालना चाहते तो आप इसमें आमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसमें डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। इससे टेस्ट तो बढ़ेगा ही, साथ के साथ बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी नाश्ता से। तो अच्छी तरीके से हम इसे मिक्स कर लेते हैं। अगर आप प्याज खाना पसंद करते हैं तो इस स्टेज पर इसमें बारीक कटा हुआ प्याज भी आप डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इस डो को निकाल लेते हैं एक अलग प्लेट में। तो यहाँ पर एक प्लेट में मैंने इसे निकाल लिया है और अब हम इसे हल्का सा ठंडा करेंगे। तो इस तरीके से प्लेट में इसे फैलाएंगे और इसे थोड़ा सा ठंडा करेंगे। हमें इसे बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना है, थोड़ा सा ही ठंडा करना है। इतना ठंडा होना चाहिए कि हम इसे हाथ से हैंडल कर सकें, लेकिन बहुत ज़्यादा ठंडा ना हो। अब आप हाथों पर थोड़ा सा ऑयल लगा लीजिए और इसे डो की तरह गूंद कर तैयार कीजिए। यहाँ पर यह अभी पूरी तरीके से ठंडा नहीं है, हल्का सा गुनगुना सा है, ऐसा ही हमें यहाँ पर चाहिए। जब ये हल्का गुनगुना सा हो तभी आप इसे इस तरह डो की तरह थोड़ा मसल मसल कर इस तरह तैयार कीजिए। ये देखिए, अब हमने इसे बहुत ही अच्छी तरीके से तैयार कर लिया है। तो बस इससे अब हम शेप देना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर आपको हाथों पर ऑयल लगा लेना है और इस डो में से थोड़ा सा इस तरीके से डो लेना है और दोनों हाथों के बीच में रख कर गोल गोल इस तरीके से घुमाकर एक चिकना बॉल आपको तैयार कर लेना है। बॉल एकदम चिकना बनाना है, इसमें बिल्कुल भी क्रैक नहीं होने चाहिए। ये देखिए, एकदम चिकना बॉल हमने तैयार कर लिया है। तो इसे प्लेट में रख देते हैं और, और बॉल भी इसी तरीके से तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पर फिर से थोड़ा सा डो लिया है और दोनों हाथों के बीच में रखकर ये गोल गोल बॉल मैंने इस तरह तैयार कर लिया। जिस तरह लड्डू तैयार करते हैं ना, सेम ऐसे ही इस बॉल को तैयार करना है। यहाँ पर आप ये देख सकते हैं जो बॉल्स हैं ना, उनके साइज़ मैंने बहुत ज़्यादा बड़े नहीं रखे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा छोटी बॉल भी नहीं तैयार की हैं।
मैंने मीडियम साइज़ की बॉल बनाई है। बॉल का साइज़ आप अपने अनुसार छोटा या बड़ा भी कर सकते हैं। अब सारी बॉल्स हम इसी तरह तैयार करेंगे। तो ये सारी बॉल्स हो चुकी हैं तैयार। अब आप चाहें तो इन्हें वन वीक के लिए स्टोर करके भी रख सकते हैं। तो आप क्या कीजिए कि एक एयर टाइट कंटेनर में इन्हें स्टोर करके फ्रीज़र में रख दीजिए और जब भी आपका ये नाश्ता खाने का मन करे निकालिए और इन्हें शैलो फ्राई कीजिए। मैं अब इस नाश्ता को शैलो फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं। मैंने ऑयल पहले ही गर्म करने रख दिया था। ऑयल में से अच्छी हीट आ रही है और गैस का फ्लेम भी मैंने मीडियम हाई रखा है। अब ये बॉल्स मैंने ऑयल में डाल दिए हैं। ध्यान रखना है आपको लो फ्लेम पर इस नाश्ता को नहीं कुक करना है। इसके लिए आपको गैस का फ्लेम मीडियम हाई रखना है। अब बॉल्स को मैं इस तरीके से हिला रही हूँ ताकि से ये सभी तरफ से अच्छी तरह सिक कर तैयार हो। आप चाहें तो इन्हें चम्मच से भी घुमा घुमा कर सेक सकते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए इस तरीके से भी आप इन्हें घुमा सकते हैं। अब इन बॉल्स को इसी तरीके से घुमा घुमा कर हम अच्छा गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं, बट मैंने यहाँ इन्हें शैलो फ्राई किया है। अब ये देखिए जो बॉल्स है ना उनका कलर चेंज हो चुका है। बहुत ही बढ़िया फ्राई हुई है हमारी बॉल्स। तो बस अब बॉल्स पूरी तरीके से तैयार हैं, बढ़िया गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है, तो इन्हें निकाल लेते हैं। बहुत ही सिंपल सी नाश्ता recipe है, लेकिन खाने में बहुत ही टेस्टी। और सबसे अच्छी बात है इसके लिए आपको मार्केट से कुछ भी स्पेशल नहीं लाना होता, घर में ही उपलब्ध चीज़ों से आप इस नाश्ता को बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब सारी बॉल्स हम इसी तरीके से शैलो फ्राई करेंगे। अब ये सारी suji besan balls हमने बनाकर तैयार कर ली हैं। अब इस नाश्ता को और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इन गर्मा गर्म बॉल्स के ऊपर मैं डाल रही हूँ चाट मसाला। इस चाट मसाले से इनका टेस्ट और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब इन गर्मा गर्म बॉल्स को आप सॉस या चटनी के साथ खा सकते हैं। ये देखिए कितनी बढ़िया बॉल्स बनी हैं। आपको एक पीस तोड़ के भी दिखा देती हूँ। बाहर से बहुत ही क्रिस्पी हैं और अंदर से हल्की सी सॉफ्ट है। अगर आपको ये टेस्टी suji besan ka nasta पसंद आया तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।